हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है आलू मटर की। ये जो है दस मिनट में बन जाएगी cooker mein और आप चावल के साथ मज़े से खाइए बनाकर। तो तेल हमारी गर्म हो चुकी है, हम इसमें जीरा डालेंगे, उसके बाद डालेंगे हींग और अब इसमें अदरक कुटा हुआ, मिर्ची कुटा हुआ, लाल मिर्ची दो और तेज़पत्ता, सभी को जो है डाल दें। तो अब हम ये सभी जो है डाल देंगे और इसे जो है दो मिनट भून लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। तो अब हम इसमें अदरक मिर्ची को डाल देंगे और इसे जो है दो मिनट के लिए भून लेंगे। और अब इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर जो है मैंने पीस लिया है और पीस के डाल दिया। अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। इसे भी अच्छे से भून लेंगे और अब इसमें आलू मटर जो है डाल देंगे। फ्रेंड्स, आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और अगर आपको पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करना। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी, आप इस तरह बना के देखना, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो हम इसे जो है पाँच मिनट के लिए ढक देंगे और पकने देंगे। तो अब इसमें डालेंगे हम धनिया पाउडर, गरम मसाला और अब इसे हम अच्छे से चला लेंगे। और अब इसमें जो है धनिया का पत्ता डाल देंगे। तो ये देखिए हमारी मसाला सब जो है भुन चुकी है, तो हम इसमें धनिया का पत्ता को डाल देंगे और इसे हम अच्छे से चला लेंगे। और पानी जो है इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस सब्जी के बराबर पानी डालें। तो मैंने यहाँ बराबर पानी डाला है। वैसे आपको जैसी करी पसंद हो, पतला या गाढ़ा, आप उस हिसाब से पानी डाल सकते हैं। तो अब हम यहाँ कुकर का ढक्कन को लगा देंगे और आप इसे दो सीटी लगा लें, बस इसमें आपकी आलू मटर तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये देखिए aalu mater ki sabji तैयार है चावल के साथ खाने के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। राधे राधे।